Hello friends, Jagruti's veg food में आपका स्वागत है और मैं हूँ जागृति भट्ट। आज हम बनाएँगे खोया सुखड़ी कह सकते हैं फ्रेंड्स आप इसे। तो सबसे पहले मलाई को हम बीट करके मलाई का वाइट मक्खन निकलेगा, उसमें से हम घी बना लेंगे। और घी को छानने के बाद इसमें से जो ये खोया निकला है उसकी हम सुखड़ी बनाएँगे या फिर पाक बोल सकते हैं। तो यहाँ पे इतना घी खोए में से जो निकल के आया है उसी में हम आटा डाल देंगे। गेहूँ का दरदरा आटा लिया है हमने और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं आटा जो है हमारा थोड़ा कम है भीगा हुआ और इसमें घी कम लग रहा है तो हम इसमें और घी डालेंगे या फिर आप जो छलनी में हमने खोया निकाल के रखा है उसे दबा के जितना घी निकल सके उतना निकाल लें। तो देखो एक्स्ट्रा घी जितनी ज़रूरत पड़े उतना ऊपर से डालना है फ्रेंड्स। जिस तरह का आटा आप लेंगे कम ज़्यादा उस हिसाब से घी की मात्रा की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखो इस तरह से आटा हमारा भीग जाना चाहिए और इसे हिलाते हुए लाइट पिंक कलर आए तब तक हम इसे पकाएँगे। इसे छोड़ना नहीं है, इसे सतत इस तरह से हिलाते हुए पकाए ताकि जो हमारा आटा है अच्छे से पक जाए और जले ना। तो इसका ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है फ्रेंड्स, नहीं तो आटा जल जाएगा तो हम जो सुखड़ी या फिर बर्फ़ी जो बना रहे हैं उसका टेस्ट बिगड़ सकता है। तो देखो इस तरह से रोस्ट कर लिया हमने, अच्छे से आप देख सकते हैं। अभी हम इसमें डालेंगे खोया, जो घी का खोया निकला है वो हम डाल देंगे। खोया डालने के बाद बहुत ज़्यादा हमें इसे पकाना नहीं है, नहीं तो टेस्ट बिगड़ सकता है। तो आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो चुका है। अभी हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और अभी हम इसमें डाल देंगे गुड़। गुड़ डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गुड़ डालने के बाद अच्छे से मिक्स करने के बाद फटाफट से हम इसे डिश में निकाल लेंगे, नहीं तो गुड़ हमारा जो है ज़्यादा पक जाएगा तो थोड़ा हार्ड हो सकता है। तो अभी डिश में हम घी से ग्रीस कर लेंगे इस तरह से डिश को और उसमें फटाफट से हम ये जो हमारा बर्फ़ी का मिक्सर या फिर सुखड़ी का मिक्सर जो है वो तैयार हो चुका है, उसे हम निकाल लेंगे फटाफट से ताकि ज़्यादा पके ना। और निकालने के बाद इसे अच्छे से फैला लेंगे हम डिश के अंदर। तो देखो इस तरह से अच्छे से इसे फैला लेंगे।
और फैलाने, आप फैलाने के बाद आप इसे चप्पू से पीस करके इसे तुरंत ही गर्मा गर्म खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। पर अगर आप स्टोर करना रख, करके रखना चाहते हैं तो फिर आप इसे इस तरह से कट करके इसे बिल्कुल ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद दो चार दिन तक आप आराम से खा सकते हैं बाहर रखकर। ज़्यादा दिन तक स्टोर करना चाहे आप फ्रिज में रखें क्योंकि हमने इसमें खोया डाला है और खोया डालने डाला है इसलिए ये बिगड़ सकता है फ्रेंड्स। नहीं तो ये ज़्यादा दिन तक रहती है, ये बिगड़ता नहीं है इसे। तो देखो ये हो गया। अभी हम इसे तुरंत ही सर्विंग डिश में सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स बनाइए और अपना अनुभव हमारे साथ Jagruti's veg food पर शेयर करें। बताएँ कि इस लगी आपको रेसिपी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.